नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की हमारी चर्चा है स्किन की प्रॉब्लम, यानी कि चर्म रोग। किसी तरह की जो स्किन प्रॉब्लम्स होती हैं उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। देखिए, चर्म रोग या स्किन प्रॉब्लम्स बहुत तरह की होती हैं और ये स्किन की प्रॉब्लम्स इंसान को हमेशा मानसिक दिक्कतें देती रहती है। तो ऐसे केस में हमें क्या करना है, क्या हम देखें अपनी कुंडली में कि ऐसे कौन से ग्रह योग हैं जो स्किन की प्रॉब्लम दे रहे हैं। देखिए, स्किन की जिसे भी प्रॉब्लम होती है तो वो इंसान अपने आप को समाज में कभी भी फिट नहीं कर पाता है। वो इंसान हमेशा ही मन ही मन परेशान रहता है कि उसकी एक इमेज क्या है सोशल लाइफ में, क्योंकि सोशल लाइफ में एक लोगों के बीच में जाने से वो इंसान कतराता है, अपने आप को साइड करके रखता है, क्योंकि उसको स्किन की प्रॉब्लम है। देखिए दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि जैसा पहनावा होता है, इंसान की एक लुक उसका एक व्यक्तित्व को बयान करती है। अगर मान लीजिए किसी के शरीर में कहीं पर भी कोई नुक्स है, उसकी शारीरिक सुंदरता कहीं पर ख़राब है, तो उसकी वो इमेज जो है उसकी एक सोशल लाइफ में वैल्यू को भी बहुत कम रखेगी। यानी कि वो इंसान अपने आप को कहीं पर भी एक लोगों के बीच में जगह नहीं बना पाएगा, एक अपनी इम्प्रेसिव एक आइडेंटिटी को कभी नहीं पेश कर पाएगा, क्योंकि उसके शरीर में वो नुक्स हैं। हमेशा उसकी पैर खींचने की जो तकलीफ़ होती है, यानी कि बढ़ते हुए कदम को खींचने का कारण ही उसकी स्किन प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी कहानी बता देता हूँ कि स्किन की प्रॉब्लम। देखिए, अगर तकलीफ़ें हैं तो उनके उपाय भी हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट्स हैं, कुछ उपाय हम ज्योतिषीय कुछ उपाय करके उन उनको करके अपने शारीरिक दिक्कतों को हम दूर कर सकते हैं। एक बार की बात है कि एक व्यक्ति, उसकी मृत्यु हुई और वो ऊपर पहुंचा है। वहाँ पहुंचा तो कुछ अप्सराएं उसको दिखाई दी। अप्सराएं दिखाई दी तो उनके सामने वो नंबर बनाने के लिए खड़ा हो गया। तो उन्होंने पूछा, हाँ भाई कहाँ से आए हो? कहता है, मैं टाइटैनिक का हीरो था। तो वो अप्सराओं ने बोला, टाइटैनिक डूबा था, जल के राख नहीं हुआ था। तेरा रंग इतना काला है जिस वजह से पता लग जाता है तेरी सच्चाई का कि तू झूठ बोल रहा है। अब यही चीज़ें समझिए कि अब देखिए, काला रंग तो मेरा भी काला है, मैं भी पहले बहुत काला हुआ करता था, पर मेरी वाइफ ने इतने परोठे खिलाए, इतने परोठे खिलाए, इतना तेल खिलाया, इतना घी खिलाया कि मेरा रंग कुछ साफ़ हो गया। नहीं तो मैं भी, मुझे भी लोग बचपन में काला काला ये सब कह के चिढ़ाया करते थे, पर कहते हैं कि शादी के बाद कुछ चेंजेस आ जाते हैं, तो बहुत से चेंजेस आए। तो दोस्तों, अब भी हम बात करते हैं कि जो स्किन की प्रॉब्लम्स हैं वो कैसे आती हैं, क्यों आती हैं। मैं कुंडली के ज़रिए आपको समझाता हूँ कि देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि शुक्र शुक्र को देखना है, चंद्र को देखना है, राहु को देखना है, केतु को देखना है, क्योंकि यही एक ग्रह होते हैं हमारी स्किन को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर सुंदरता की बात करें तो वो शुक्र से देखी जाती है। अगर चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा हमारे बॉडी का लश्चर है, हमारी बॉडी की एक चमक है, हमारी बॉडी का एक तेज है जो हमारे लोगों तक कनेक्शन बना के रखता है।
अब जब भी कुंडली में शुक्र खाना नंबर एक में हो या पाँच में हो या चार में हो या आठ में हो, तब इस केस में समझिए कि ऐसे व्यक्ति को कहीं ना कहीं शुक्र संबंधित परेशानियां आती हैं। शुक्र खाना नंबर छः का भी नीच अवस्था का है। अब ये शुक्र की एक खराब स्थिति हो गई। अब इस खराब स्थिति को विपरीत परिस्थिति में और कौन से फैक्टर्स बदलते हैं वो समझिए। अगर शुक्र की युति राहु के साथ हो, शुक्र की युति अगर केतु के साथ हो, शुक्र की युति अगर चंद्रमा के साथ हो, तब इस केस में शुक्र आपका खराब हो जाता है और आपको स्किन की प्रॉब्लम्स देना शुरू कर देता है। अब कई बार आपने देखा होगा कई लोगों को फुल वेरी हो जाती है, ल्यूकोडर्मा जिसे हम कहते हैं, कुछ फंगल इन्फेक्शन होते हैं, बहुत सी तरीके हैं, ये बहुत सी टाइप्स हैं स्किन इन्फेक्शन के। अब स्किन इन्फेक्शन जो होता है, जिसको फंगल इन्फेक्शन या कोई ऐसी लाचार इलाज बीमारी के रूप में जो हमारे शरीर में घर कर जाती है, वो देखी जाती है शुक्र और राहु के कनेक्शन की वजह से। शुक्र और राहु का कनेक्शन कहीं पर भी कुंडली में हो और साथ ही साथ हमारी कुंडली में चंद्रमा खराब हो तो समझ लीजिए स्किन की प्रॉब्लम आएगी। कईयों को एलर्जी होती है, कईयों के शरीर पे छोटे छोटे दाने शुरू हो जाते हैं, कईयों को खारिश वगैरह होती है, कईयों को रैशेज वगैरह शुरू हो जाते हैं, कईयों के जगह जगह चकत्ते पड़ जाते हैं, बहुत से तरह की हैं। तो ये सब स्किन की प्रॉब्लम्स शुक्र, केतु, चंद्र, राहु, शनि से देखी जाती हैं। अब शनि का क्या रोल है ये समझिए। अगर आपकी कुंडली में कहीं पर भी चंद्र और शनि का योग बन जाता है, इन बारह खानों में कहीं पर भी चंद्र और शनि का योग बन जाता है, तब इस केस में केतु नीच हो जाता है। अब केतु जब नीच हो गया और केतु आपकी कुंडली में कहीं पर भी मंदे खानों में है, जो कि उसके जैसे कि खाना नंबर तीन में अगर आ गया, खाना नंबर आठ में आ गया, तब खाना नंबर छः में आ गया, तब इस केस में समझिए यहाँ पर चंद्र शनि का योग है और साथ में केतु भी नीच है, और साथ ही साथ अगर शुक्र भी मंदा हो तो समझ लीजिए स्किन के ट्रबल्स उसी हिसाब से, यानी कि स्किन की जो परेशानियां हैं उसी लेवल तक बढ़ती जाएंगी। कईयों को छोटी मोटी परेशानियां होती हैं, वर्षफल के अकॉर्डिंग कहीं पर ये परेशानियां बन गई, थोड़े समय के लिए स्किन की प्रॉब्लम हुई, ठीक हो गई। कई बार ये जटिल बन जाती हैं और लाइफ टाइम चलती रहती हैं। वो सब ये कारण होते हैं ग्रहों की स्थिति और उनकी मूवमेंट के अनुसार वर्षफल की जिस हिसाब से स्थिति बनेगी उस हिसाब से वो बीमारी आपकी चलती रहेगी। अब कई बार क्या होता है कि हमारी कुंडली में शुक्र और केतु का योग होता है। शुक्र और केतु का योग काफ़ी ख़राब है। ऐसे केस में अगर इंसान अपने स्किन की तरफ लापरवाह होता है तब उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है और उसकी स्किन की बीमारियां जटिल हो जाती हैं। अब इसके अलावा और समझते हैं हम और क्या कारण हो सकते हैं। मान लीजिए राहु कुंडली में खाना नंबर एक में है, छः में है, आठ में है, चार में है, तब इस केस में भी इंसान काफ़ी ज़्यादा गंदे स्वभाव का हो जाता है, यानी कि अनहाइजीनिक तरह से रहता है। नहाना धोना, कई बार आपने देखा होगा आदमी चार चार दिन अगर ना नहलाओ तो वो बड़ा खुश रहता है, पर जैसे ही उसके ऊपर उसको पानी डालने की, नहाने की बात करी जाए तो ऐसे भागता है जैसे कुत्ते को पानी दिखा दिया जाए, यानी कि कुत्ते को नहलाने की बात आ जाती है। तो इतना जितना वो गंदगी रखता है अपने शरीर में उतना ही वो खुश रहता है। ये राहु के प्रभाव वाले व्यक्ति ज़्यादातर ऐसे होते हैं कि वो उनको अनहाइजीनिक तरह से बहुत पसंद होता है। अपना अगर रूम होगा तो सारी चीज़ें डिस्टर्ब्ड होंगी, कोई अपने व्यवस्थित जगह पे सामान नहीं रखेंगे, अपने कपड़े गंदे पहनेंगे, ये सब करना उनका ज़्यादातर उनकी टेंडेंसी यानी कि आदत बन चुकी होती है। और यही आदत इनको आगे फंगल इन्फेक्शन की तरफ लेके जाती है, क्योंकि राहु है ही कारक इन्फेक्शन का, और वो इन्फेक्शन चाहे वायरल हो चाहे फंगल हो, हर तरह का इन्फेक्शन राहु से देखा जाता है। और राहु और शुक्र की अगर युति बन जाए तो ऐसे व्यक्ति को स्किन की प्रॉब्लम आनी लाजमी तय हो जाती है। चलिए अब हमने बात कर ली स्किन की प्रॉब्लम्स की, अब इनके उपाय समझ लेते हैं। सबसे पहले अगर राहु किसी की कुंडली में, हम एक एक ग्रह को समझते जाएंगे। अगर राहु की, की किसी की कुंडली में खाना नंबर एक में है तो ऐसे व्यक्ति को दूध से स्नान करना है, यानी कि अपने नहाने के पानी में दूध डाले थोड़ा सा, एक चम्मच जितना डालना चाहे उस हिसाब से डाल के, और अपना डेली नहाता रहे। और उसके बाद या फिर वो नॉर्मली दूध नहीं डाल सकता तो वो गंगा जल की कुछ बूंदें डाल के उससे भी नहा सकता है। राहु खाना नंबर छः में है तो सरस्वती माता के मंदिर जाके वहाँ पर नीले फूल चढ़ाता रहे। राहु खाना नंबर आठ में है तो आठे खोट आठ खोटे सिक्कों का उपाय करता रहे। ये उपाय उसके लिए काफ़ी राहु को कंट्रोल करने में सहायक सिद्ध होगा। अब बात करते हैं शुक्र और केतु की। अगर किसी की कुंडली में शुक्र और केतु की युति है तो ऐसे केस में आपको समझिए उपाय कैसे करना है। शुक्र को समझिए, शुक्र है गाय, केतु है बछड़ा, तो आप समझ ही गए होंगे बछड़े वाली गाय का उपाय हमें करना है। अब मार्केट में आपको चांदी से बनी गाय भी मिल जाएंगी, मिट्टी से बनी गाय भी मिल जाएंगी। आपको ये गाय या तो जल प्रवाह करनी है या तो ये गाय लेके बछड़े वाली आप धर्म स्थान में देते रहें, तब यहाँ पर शुक्र और केतु की युति है, उससे आपका बचाव होता रहेगा। अगर आप मिट्टी की गाय ले रहे हैं तो मिट्टी के गाय में थोड़ा सा यहाँ पे चेंज आ जाता है कि मिट्टी की गाय और बछड़ा आप खुद से बनाएं, जैसा बनता है वैसा बना लें, कोई कलाकारी नहीं करनी है, आपको सिर्फ उपाय करना है, एक आकृति बनाएं और मंदिर में जाके डोनेट करके आ जाएं, या फिर जिसे हम कहते हैं किसी मूर्ति के आगे रख कर माथा टेक कर आ जाएं। और इस साल में एक बार भी करते रहेंगे तो आपके शुक्र और केतु का जो विपरीत प्रभाव है वो धर्म स्थान से कनेक्ट होकर आपको shukra ketu से बचाव करता रहेगा। या फिर आप चांदी की बनी हुई बछड़ा और गाय एक साथ मिल जाते हैं, वो आप ले लीजिए। वज़न कोई भी हो, जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं उतना वज़न ले लीजिए, चाहे चार ग्राम लीजिए, चाहे पाँच ग्राम लीजिए, चाहे छः ग्राम लीजिए, जितना आप ले सकते हैं, जो अवेलेबल हो रहा है उस हिसाब से लेके आप शुक्रवार के दिन या फिर शनिवार के दिन ये बछड़ा और गाय आप मंदिर में पहुंचाते रहें, साल में एक बार। अब जिसकी कुंडली में भी चंद्र और शनि का योग है, चंद्र और शनि के योग में केतु नीच हो जाता है। इस केस में अगर केतु किसी की खाना नंबर तीन में है और चंद्र शनि का भी योग है तो ऐसा व्यक्ति 400 ग्राम चने की दाल जरूर जल प्रवाह करता रहे गुरुवार के दिन। और चंद्र और शनि के योग के इस योग को शांत करने के लिए आपको स्याही जो इंक होती है, जो पेन में पड़ा करती थी या फिर परमानेंट मार्कर की इंक मिल जाती है, कोई भी स्याही लीजिए, आप वो स्याही जल प्रवाह करते रहिए शनिवार के दिन, या फिर ये स्याही ले जाके मंदिर में कहीं मूर्ति के आगे रखकर माथा टेक कर और चलते बनिए। या फिर आप एक काम कर सकते हैं, जब भी ग्रहण पड़ता है, ग्रहण के समय आप एक मुट्ठी साबुत उड़द लीजिए, नारियल लीजिए, बादाम लीजिए और ये सब चीज़ें का, काले कपड़े में लपेट के आप जल प्रवाह करिए। ये ग्रहण के दिन के समय आपने करना है, जिस दिन ग्रहण है उसके दिन में ही ये आप उपाय कर लीजिए। और इसके साथ साथ बुध को नेक करना, यानी कि बुध जो पक्षी होते हैं इनको मूंग दाल रात को भिगा के सुबह पक्षियों को डालते रहें। साबुत मूंग होती है, इसको भिगाइए और सुबह पक्षियों को डालते रहिए। और साथ ही साथ छोटी कन्याओं के पैर छू के आशीर्वाद लेते रहिए। साबुत मूंग आप धर्म स्थान में भी दान कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की चर्चा में यही था कि छोटे-छोटे उपाय करके हम ये स्किन की प्रॉब्लम से बच सकते हैं। बाकी उपाय के साथ-साथ आपको मेडिकल ट्रीटमेंट ज़रूर लेना है। कई बार किसी की कुंडली में शनि खाना नंबर चार में होता है तो ऐसे केस में शराब की चार बूंदें पानी में मिला के पीने के लिए कहा जाता है। अगर ये उपाय नहीं आप कर सकते हैं तो होम्योपैथिक दवाई ले लीजिए। आपके शनि अगर खाना नंबर चार का है और स्किन प्रॉब्लम्स हैं तो स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए आप होम्योपैथिक दवाई लें। जो दवाई आपकी चल रही है वो भी चलने दें, साथ में होम्योपैथिक दवाई लें तो आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसे लगी, आप लोगों को कितना कुछ समझ के इस वीडियो में क्लियर कंसेप्ट आपके क्लियर हुए जरूर बताइएगा, और नई वीडियो कौन सी चाहते हैं उसके बारे में भी बताइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।